सभी को नमस्कार। आज का हमारा पाठ है vidaei sambashan और आज हम प्रश्न उत्तर की व्याख्या भी करेंगे। तो हमारा पहला प्रश्न है, शिव शंभू की दो गायों की कहानी के माध्यम से लेखक क्या कहना चाहते हैं? हम आज केवल इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस कर रहे हैं। तो ये हमारा पहला प्रश्न है। इसमें जो दो गायें हैं उनके संबंध में लेखक यह कहते हैं कि जब पशु होते हैं वो बिछुड़ते हैं तो उनकी मनोदशा भी ऐसी होती है कि हम उनकी भावनाओं का अंदाज़ा नहीं लगा सकते हैं। और यहीं पर वह कहता है कि शिव शंभू की दो गायों के माध्यम से लेखक यह समझाना चाहते हैं कि जिस देश के पशुओं के बिछड़ते समय ऐसी मनोदशा होती है वहाँ मनुष्यों की कैसी दशा हो सकती है, इसका अंदाज़ा लगाना मुश्किल है। कहानी में दो गायें हैं जिनमें से एक बलवान है और दूसरी कमज़ोर है। वह कभी-कभी अपने सींगों की टक्कर से दूसरी कमज़ोर गाय को गिरा देती थी। एक दिन बलवान गाय पुरोहित को दे दी गई। उसके जाने के बाद कमज़ोर गाय दिन भर भूखी रहती है और यही तुलना यहाँ पर की गई है। जैसे कि लॉर्ड कर्जन थे तो वो एक ताकतवर गाय थी और भारतीय जनता को इन्होंने कमज़ोर गाय माना है, लेकिन कमज़ोर गाय उनके जाने पर दुखी हो रही है, यानी कि ताकतवर गाय के जाने पर दुखी हो रही है। और लॉर्ड कर्जन ने अपने शासनकाल में भारतवासियों का शोषण किया हो, लेकिन उनके जाने का दुख सबको है, यह लेखक यहाँ पर कहता है। इसके बाद हमारा नेक्स्ट प्रश्न आ जाएगा। सेकंड क्वेश्चन में आठ करोड़ प्रजा के गिड़गिड़ाकर विच्छेद न करने की प्रार्थना पर आपने जरा भी ध्यान नहीं दिया, यहाँ किस ऐतिहासिक घटना की ओर संकेत किया गया है? तो यहाँ पर बंगाल का जो विभाजन हुआ था उसकी बात चल रही है। लॉर्ड कर्जन ने बंगाल विभाजन का निर्णय लेकर के भारत की एकता को खंडित करने की योजना बनाई। भारतवासियों ने लॉर्ड कर्जन की इस जिद के आगे बहुत विनती की ताकि यह विभाजन ना हो, लेकिन कर्जन ने इसे अनसुना कर दिया और आखिरकार बंगाल विभाजन होकर रहा। इसी ऐतिहासिक घटना की ओर लेखक यहाँ पर संकेत करता है, यानी कि यहाँ की जो मुख्य घटना है वह है बंगाल का विभाजन, और ये किया था लॉर्ड कर्जन ने। थर्ड हमारा यहाँ पर क्वेश्चन आ जाता है कि कर्जन को इस्तीफा क्यों देना पड़ गया? तो लॉर्ड कर्जन एक फौजी, फौजी अफसर को अपनी इच्छित पद पर नियुक्त करना चाहते थे, पर ब्रिटिश सरकार ने इसे स्वीकार नहीं किया। इसी गुस्से के कारण उन्होंने पद से इस्तीफा दे दिया और वह स्वीकार भी हो गया था। यह घटना हुई थी उनकी इच्छा पूरी ना होने के कारण, क्योंकि वो हमेशा तानाशाही करना चाहते थे और वो चाहते थे कि एक जो व्यक्ति है उसको उसकी इच्छा का पद दे दिया जाए, लेकिन ऐसा नहीं किया गया और उनको अत्यंत गुस्सा आ गया और उनका जो इस्तीफा था, रेजिग्नेशन लेटर था, वह भी स्वीकार कर लिया गया।
चौथा हमारा प्रश्न है, बिचौलिए तो क्या शान आपकी इस देश में थी और अब क्या हो गई, कितने ऊंचे होकर आप कितने नीचे गिरे, इसका आशय हमें बताना है। तो लॉर्ड कर्जन भारत के तत्कालीन वायसराय थे। वायसराय ऊंची पोस्ट होती थी और उन्होंने अपने शासनकाल में हर तरह की सुविधाओं का आनंद उठाया था। देश के अमीर तथा संपन्न कहे जाने वाले वर्ग उनके कहे के अनुसार चलते थे। वायसराय के पद पर रहते हुए भी उन्होंने जनता के हितों पर कभी ध्यान नहीं दिया और यही उनके पतन का कारण बना। ब्रिटिश सरकार ने उनके इस्तीफे की मंजूरी दी और उन्हें भारत को छोड़ करके जाना पड़ा। फिर भी भारतीय जनता उनकी विदाई पर दुखी हो रही है, यही यहाँ पर बताया था, जिससे कि हम शुरू से बात करते चले आ रहे हैं। इसके बाद हमारा प्रश्न आएगा, आपके और यहाँ के निवासियों के बीच तीसरी शक्ति और भी है। तीसरी शक्ति किसे कहा गया है? इसका उत्तर है कि यहाँ तीसरी शक्ति ईश्वर को कहा गया है। उसकी शक्ति के आगे ना लॉर्ड कर्जन का जोर चल सकता है और ना ही भारतवासियों का। उन्हीं की इच्छा के अनुसार दुनिया का संचालन होता है। यहाँ पर लेखक कहते हैं कि तीन शक्तियाँ कार्य कर रही हैं, यानी कि लॉर्ड कर्जन है, भारतीय जनता है और ईश्वर की शक्ति को उन्होंने सबसे अधिक शक्तिशाली बताया है और कहा है कि यहाँ पर किसी भी लॉर्ड कर्जन की का जोर नहीं चलता है, किसी भारत का, भारत के वासियों का जोर नहीं चलता है और जो शक्ति है, तीसरी शक्ति ईश्वरीय शक्ति है, वही अपना अपना कार्यक्रम सभी को दिखाती है और उसी के इच्छा से सारी दुनिया जो है वह चल रही है और संचालन उसका होता है। Thank you for watching.